Hello and welcome back to BodhisattvaPCS my dear friend. मुझे आशा है आप सब लोग अच्छे होंगे और अपने प्रिपरेशन में दिलो जान से लगे होंगे, जो कि आपका मूल कर्तव्य है। मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त Amarendra Tiwari. As you know we are covering class 11th NCERT geography और आज के इस चैप्टर में जो चौथा चैप्टर है इसमें पढ़ेंगे महासागरों एवं महाद्वीपों का वितरण। काफ़ी इंपॉर्टेंट और डायनामिक चैप्टर है for geography point of view से देखें, इसके साथ साथ एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से कई बार प्रीवियसली प्रश्न पूछे जा चुके हैं, चाहे सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन की बात करें, BPSC, यूपीपीएससी या जेपीएससी या अदर स्टेट पीसीएस, आईएएस या वनडे एग्जाम में भी यहां से इस पार्टिकुलर चैप्टर से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो watch this video from beginning to the last. और हमारा ये रिकमेंडेशन रहता है मेरा कि हमेशा वीडियो लेक्चर देखने के बाद आप पीडीएफ नोट्स बना के जरूर रखो, ठीक है। आज इस चैप्टर का पेड मेंबर्स को मैं कोई पीडीएफ नोट्स नहीं देने वाला, आप खुद से ही शॉर्ट नोट्स बनाओ और मेरे को सेंड करो कि देखता हूं कि इस जो भी अभी हम पोर्शन पढ़ने वाले हैं इस पार्टिकुलर चैप्टर का, आप कितना बढ़िया शॉर्ट नोट्स बनाते हो, ठीक है। सबको भेजना है, मेरे पर्सनल नंबर पर टेलीग्राम करना है, ठीक है। आपके लिए ये टास्क है मेरे द्वारा। इस पार्टिकुलर चैप्टर का कोई आपको हैंड रिटन नोट्स नहीं प्रोवाइड कराया जाएगा, आपको खुद से बनाना है और मुझे दिखाना है कि आप लोग कितना अच्छे से शॉर्ट नोट्स बना सकते हो। ये सक्सेस का एक मतलब एक स्टेप है शॉर्ट नोट्स बनाने आना my dear friend. और मैंने प्रीवियस कई बार मैं बता चुका हूं कि शॉर्ट नोट्स कैसे बनाने हैं my dear friend, ठीक है। तो आज हम पढ़ेंगे महासागरों एवं महाद्वीपों का वितरण, काफी इंपॉर्टेंट है my dear friend. जो कुछ भी आप अनुभव करते हो, देखते हो अपने वर्तमान पर्यावरण में, सारी चीजों में डायनेमिक परिवर्तन होते रहता है, नित्य परिवर्तन होते रहता है, सेकंड माइक्रो सेकंड में परिवर्तन होते रहते हैं। कुछ को हम अपनी नग्न आंखों के द्वारा पर्याप्त ज्ञान, जो भी हमारे पास वर्तमान ज्ञान है उस ज्ञान के द्वारा अनुभव कर पाते हैं, और कुछ को जानने के लिए हमें बहुत ज़्यादा ज्ञान अर्जन की आवश्यकता पड़ती है और बहुत समय का इंतजार करना पड़ता है, तब जाके उस परिवर्तन को हम देख पाते हैं, समझ पाते हैं। देखिए, BPSC ने जिस लेवल का अपने आप को स्केल अप किया है, या अदर स्टेट पीसीएस एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो या यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, आईएएस की तैयारी कर रहे हो, तो आपको ये बात समझना चाहिए कि यहाँ पे understanding is more important than memorising. Obvious आपको कुछ फैक्ट्स होते हैं कि याद करने हैं, लेकिन उसके पीछे का कॉन्सेप्ट यदि आपको समझ में आता है और आप उस आपके जहन में रहता है, तो जो फैक्ट्स रिलेटेड होते हैं ना, वो फैक्ट्स ऑटोमेटिक आपको याद रहते हैं, ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। तो आपको एक्टिव लर्निंग आनी चाहिए, आपके दिमाग में ट्रिगर्ड होना चाहिए क्वेश्चन। कुछ भी आपके सामने as a aspirant, civil services aspirants, कुछ भी आपके लिए नॉर्मल नहीं रहा। जिस दिन से आपने डिसाइड किया कि मुझे एसडीएम बनना है, डिप्टी एसपी बनना है, आईएएस बनना है, पीसीएस बनना है, तो उसी दिन से कुछ भी जो भी घटनाएं घट रही हैं समाज में ना, कुछ भी आपके लिए नॉर्मल नहीं है, चाहे आपके लोकल लेवल पे घट रही हो, नेशनल लेवल पे घट रही हो, इंटरनेशनल लेवल पे घट रही हो। आपके पास वैज्ञानिक टेम्परामेंट, साइंटिफिक टेम्परामेंट होना चाहिए, साइंटिफिक स्वभाव होना चाहिए, चीज़ों को देखने की और समझने का नज़रिया आपका दूसरा हो गया, वैज्ञानिक नज़रिया हो गया। कोई चीज़ हो रहा है, मान लीजिए अगर भ्रूण हत्या की बात करें या छोड़ो भ्रूण हत्या की बात करें, नॉर्मल स्टैटिक टॉपिक हो गया। यदि वर्तमान करें डायनेमिक टॉपिक है एक बहुत बढ़िया। अभी हाल ही में स्मृति ईरानी ने ये बोला है कि पीरियड लीव्स नहीं चाहिए औरतों को, इससे लिंगाभेद और बढ़ेगा सोसाइटी में और औरतों की पर्सनालिटी का एक निगेटिव नजरिया जाएगा समाज में और ये लिंगाभेद को और बढ़ाएगा। मान लीजिए, तो आपके दिमाग में ये प्रश्न खुद से कौंधना चाहिए कि आखिर इसके पीछे क्या तर्क हो सकता है। और पीरियड लीव्स यदि दिए जा रहे हैं आ, हमारी माताओं और बहनों को आ, जो कहीं कार्यरत वगैरह हैं, तो इससे क्या उन मतलब भेद बढ़ेगा और किस प्रकार से भेद बढ़ेगा उनके खिलाफ, ये आपके दिमाग में ट्रिगर्ड होने चाहिए। ठीक है my dear friend, इसके साथ साथ जैसे एक नॉर्मल क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, चाहे मेंस हो या प्री हो या इंटरव्यू हो, BPSC की बात करें तो कि BPSC में सॉरी बिहार में इंडस्ट्रियलाइजेशन लेवल कम है, तो क्यों कम है? जिसकी वजह से रोजगार सृजन नहीं होता और लोग पलायन को मजबूर हो रहे हैं, श्रमिक बन के और पलायन करते हैं जाके दूसरे स्टेट में, निम्न स्तरीय जीवन जी के श्रम साध्य कार्य करके जो है कुछ अर्जन करते हैं, अपना और अपने परिवार का पालन पोषण करते हैं। तो इसके पीछे क्या कारण है? बहुत तरीके कारण के कारण है। तो हमेशा ट्रिगर डाउन होना चाहिए, क्वेश्चन मार्क वो देखते थे, देखे हो ना, एक परेश रावल और कादर खान वगैरह भी है और उसमें मूवी शायद गोविंदा की मूवी है, उस पैरेलल पहले मूवियों में कॉमेडी सीन भी चलते रहते थे, तो उसमें आ, मतलब परेश रावल जी के हेड पे, फोर हेड पे क्वेश्चन मार्क बना हुआ था, तो वैसे ही क्वेश्चन मार्क अपने बुद्धि में आप लगा दो। ठीक है, क्यों होता है कोई चीज़, कैसे होता है, इसके पीछे क्या कारण है, इसका यदि कोई गलत का वो है तो इसको समाधान करने का क्या कारण, क्या हमारे पास तरीका होना चाहिए। भैया आप आईएएस बनोगे, पीसीएस बनोगे तो यही काम होगा ना। जो मान लीजिए कोई समस्या है आपके सोसाइटी में, तो उस समस्या के लिए जो भी उपलब्ध विकल्प हैं उसमें सबसे सटीक विकल्प आपको चुन के उस समस्या का समाधान करना है। और कभी-कभी जो भी उपलब्ध विकल्प होते हैं वो सबके सब गलत होते हैं, सही नहीं होते हैं, तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आपके पास जो उपलब्ध विकल्प हो वो सही भी हो, तो उसके लिए अलग से विकल्प खोजना पड़ता है। ये है, ये साइंटिफिक, जिस दिन से आपने सोचा उस दिन से ये साइंटिफिक टेम्परामेंट आपके दिमाग में उठना चाहिए, आपके पर्सनालिटी का हिस्सा बन जाना चाहिए। और ये कैसे बनेगा? एक्टिव लर्निंग से बनेगा और मेडिटेटिव लर्निंग से बनेगा। That means कोई भी चीज पढ़ रहे हो, ठहरो, सोचो, फिर आगे बढ़ो, और ये सोचो कि इसे प्रश्न कैसे पूछ, पूछ सकता है BPSC के, और किसी पार्टिकुलर आयोग की तैयारी कर रहे हो तो उसके द्वारा। ठीक है, तो BPSC का हमेशा जो है BPSC का दिमाग पढ़ते रहो और कोशिश करो कि BPSC जो कुछ भी मैंने पढ़ा इससे क्या पूछेगा।
ऑब्वियस आपको ज्ञान अर्जन करना दूसरी चीज है और अंततोगत्वा आपका अल्टीमेट गोल है BPSC को क्रैक करना। तो BPSC इस संबंधित पैराग्राफ से हम मुझसे क्या पूछ सकता है, कितना घुमा के पूछ सकता है, आपको ये बात पता होनी चाहिए, तभी जाके युद्ध जीता जाता है। अपोनेंट के चाल को समझना, उसके दिमाग को का प्री रीडिंग करना, ये आपके सफलता के निर्धारक तत्व हैं my dear friend. ठीक है, I hope कि मैंने काफी सारी चीजें समझा दिया। अब आ जाते हैं, देखते हैं महासागरों और महाद्वीपों का वितरण। तो मैंने कहा कि आपके दिमाग में हमेशा क्वेश्चन ट्रिगर्ड करना होते रहना चाहिए, जो हम करते रहते हैं, प्रयास करते रहते हैं। तो आप एक बात बताओ, यदि मान लीजिए कि आपने एटलस देखा, मानचित्र देखा, विश्व का फिजिकल मानचित्र देखा, तो आपके दिमाग में ये प्रश्न उठना चाहिए कि जो महासागरों का डिस्ट्रीब्यूशन है और महाद्वीपों का डिस्ट्रीब्यूशन है, अभी वर्तमान में वितरण है, क्या हमेशा से ऐसे ही है, सनातन काल से ऐसे ही है? ये उठना चाहिए। क्या आपने कभी ऐसा सोचा पढ़ते वक्त? कई बार आपने Geography पढ़ा होगा, नहीं सोचा होगा ना, कहीं क्वेश्चन लिखा होगा तो थोड़ा बहुत ठहरा होगा या उपन्यास के जैसे नजर मार के आगे बढ़ गए होंगे my dear friend. तो ये सोचना जरूरी है। जब आप इस सोचोगे तो ठहरोगे और उत्तर ढूंढने की कोशिश करोगे, और खोजी प्रवृत्ति के द्वारा जब आप उत्तर ढूंढते हो ना तो उसको याद करने की आवश्यकता नहीं होती है my dear friend. ठीक है, इस बात को ध्यान में रखना। तो इस पार्टिकुलर चैप्टर में इसी के बारे में बात करी गई है। बहुत सारे भूगोलवेत्ता जो हैं, मौसमविद, उन्होंने ये अनुमान लगाया है कि हमारी जो पृथ्वी का जो भी व्यवस्था है ना अभी स्थल मंडल का, ये कई सौ साल पहले, करोड़ों साल, हजारों साल पहले जो है ऐसी व्यवस्था नहीं थी। कुछ लोगों ने कहा कि जो भी हम लैंड फॉर्म देखते हैं, महाद्वीपों का डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं, पहले ये एक थे जिन्हें पैंजिया बोला जाता था और वो चारों तरफ महासागरों से घिरे हुए थे, जिसे पैंथालासा बोला जाता था my dear friend. ठीक है, तो चलिए एक एक करके देखते हैं और देखते हैं कि कौन से महानुभाव ने क्या-क्या कॉन्सेप्ट दिया था इसको लेके। उससे पहले मैं बताना चाहूँगा कि जो लोग आ, मतलब यूट्यूब पे मुझे देख रहे हैं पहली बार, और यदि आप 70 BPSC, 71 BPSC आपका टारगेट है, सीरियस एस्पिरेंट हो और क्वालिटी से कहीं कोई मतलब आप समझौता नहीं करना चाहते हो, तो you can join us. आप मेरे वीडियो देखो, यदि आपको लगता है कि हम आपके प्रिपरेशन को अपलिफ्ट कर सकते हैं, इसमें वैल्यू एडिशन कर सकते हैं, तो हमने शुरू किया है संधान 2.0 फॉर 70 और 71 BPSC प्री कम मेंस एग्जामिनेशन, जिसमें हम छठी से बारहवीं कक्षा तक की NCERT standard book for mains examination, weekly test है इसमें, personal guidance, one to one conversation, आप डायरेक्ट मुझसे कोई भी प्रॉब्लम लेके बात कर सकते हो, वीकली एडिटोरियल एनालिसिस जो कि प्रोवाइड कराना मैंने शुरू कर दिया गया है मेरे द्वारा किशनगंज की चाय पर्टिकुलर सीरीज के द्वारा। ठीक है, इसके साथ साथ current affairs for pre cum mains examination, S C answer writing practice, इस ये सारी चीज़ें हम अपने टेलीग्राम पेड प्राइवेट ग्रुप पे एज पर our schedule और टाइमिंग थ्रू वीडियो लेक्चर और पीडीएफ नोट्स प्रोवाइड कराते हैं। ये इसके लिए फी है थ्री ट्रिपल नाइन रुपीज़। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हो तो ये हमारा नंबर है संतानवे एक सौ सत्तर अंठावन आठ सौ पाँच। दूसरा नंबर है अंठानवे दस तिरसठ अट्ठासी जीरो पाँच। हमसे जुड़ के आप अपने प्रिपरेशन का पेस और स्टैंडर्ड दोनों मेंटेन कर सकते हो my dear friend. ठीक है, अब आ जाते हैं मेन मुद्दे पे। ये हो गया हमारा प्रमोशन। ठीक है, चलिए महाद्वीपीय प्रवाह। तो मैंने क्या बोला कि बहुत सारे मौसमविद ने ये अनुमान लगाया कि जो भी स्थल मंडल है, जो भी सॉरी स्थल खंड है, वो सब एक साथ थे। ठीक है, जो भी हम महाद्वीप दे, देखते हैं वो एक साथ थे और वो चारों तरफ से महासागर से घिरे हुए थे, जो कि हम बचपन से पांचवी छठी की ज्योग्राफी से पढ़ते आ रहे हैं, जिसे पैंजिया और पैंथालासा नाम दिया गया। इसके पीछे इन्होंने क्या देखा, तो इन्होंने अध्ययन करा और देखा, जब मानचित्र वगैरह का अध्ययन करा तो इन्होंने देखा ये अटलांटिक ओशन का इन्होंने अध्ययन करा और अटलांटिक ओशन के आप एजेज को देखो तो ये त्रुटिहीन एसिमेट्री रखते हैं, कोई भी एररलेस इसमें एसिमेट्री पाई जाती है। कहीं से भी देखो तो ऐसा लगता है कि एक ही ये स्थल मंडल है और इसमें डिफरेंट एंगल से इनको काट दिया गया है और इसको यदि आप एक में मिलाओ तो एक दूसरे से क्या करेंगे, ये ऐसे कवरअप हो जाएंगे, ऐसे बैठ जाएंगे। तो लोगों को लगा कि हो सकता है कि कई सौ साल पहले या हजारों अरबों साल पहले ये सारे भूस्थल एक ही थे। इसमें सबसे पहला प्रयास यही अटलांटिक महासागरीय तटरेखा की आकृतियों में समिति देखी गई और इसी पे केस स्टडी सब लोगों ने करना शुरू करा। उन्नीस सॉरी पंद्रह सौ छियानवे में डच मानचित्रवेत्ता अब्राहम ऑर्टेलियस ने ऐसा पहला प्रतिपादन किया, ऐसा अनुमान लगाया उन्होंने, इस संभावना को व्यक्त किया। फिर एंटोनियो पेलेग्रिनी ने इन तीनों महाद्वीपों का इकट्ठा चित्र बनाया था। ये ध्यान में रखना, तीनों महाद्वीपों का पहला इकट्ठा चित्र एंटोनियो पेलेग्रिनी ने बनाया था my dear friend. ठीक है, इसके बाद जर्मन मौसमविद अल्फ्रेड वेगनर, काफी इंपॉर्टेंट है, प्रीवियसली BPSC में इससे संबंधित प्रश्न पूछा गया है कि महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत किसने प्रपोज किया था, किसने प्रस्तुत किया था, तो अल्फ्रेड वेगनर ने प्रस्तुत किया था। ये मौसमविद थे और ये कब प्रस्तुत किया था, 1912 ईस्वी में my dear friend. शुरुआत में भले ही इनके थीसिस को, इनके थियोरी, थियोरी को सपोर्ट नहीं मिला, लेकिन बाद में जब प्लेट टेक्टोनिक का सिद्धांत डेवलप हुआ तो इन्हीं के सिद्धांतों को बेस मान के वो डेवलप करा और इनके विचारों को तब जाके मान्यता मिली। अब इनके क्या-क्या विचार थे, ये महाद्वीपीय प्रवाह, सॉरी महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत में कंटिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी में ये क्या-क्या कहने की कोशिश करा था इन्होंने, चलिए आगे के स्लाइड में हम देखते हैं। देखिए, इन्होंने कहा था कि सभी महाद्वीप अकेले भूखंड से जुड़े हुए थे, पहले मैंने बताया, और यह भूखंड एक बड़े महासागर से घिरा हुआ था और 20 करोड़ वर्ष पहले जो भूखंड था एक साथ उसे पैंजिया बोला जाता है और जो महासागर था उसे पैंथालासा। बच्चे यहाँ पे कोई मतलब बहुत बड़ी जानकारी नहीं है ये पैंजिया और पैंथालासा नाम, बट यहाँ पे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, तो ध्यान में रखना पैंजिया स्थल खंडल स्थल मंडल से मतलब स्थल खंड से संबंधित है और ये महासागर खंड से संबंधित है पैंथालासा, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट है, कंफ्यूज नहीं होना है, बहुत बार ह्यूमन एरर हो जाता है एग्जामिनेशन में my dear friend, ठीक है। तो इन्होंने कहा कि सभी महाद्वीप अकेले भूखंड थे, महासागरों से घिरे हुए थे। अचानक 20 करोड़ वर्ष पहले एक आ, आ, इसमें पैंजिया का विभाजन आरंभ हुआ और उत्तरी भाग लॉरेंसिया बोला गया इसको, उत्तरी हिस्से को, और दक्षिणी हिस्से को गोंडवाना लैंड बोला गया my dear friend, Gondwana land बोला गया, ठीक है। पैंजिया का जब डिवीजन होता है तो ये उत्तरी हिस्सा लॉरेंसिया होता है और दक्षिणी हिस्सा गोंडवाना लैंड हो जाता है। लॉरेंसिया में आपका उत्तरी अमेरिका, यूरोप, रशिया वगैरह का हिस्सा आता है और दक्षिणी मतलब ये गोंडवाना लैंड में आपका दक्षिणी अमेरिका, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया वगैरह, मलेशिया वगैरह ये सब पार्ट आते हैं। यहाँ पे बताया गया है कि पर्मियन काल में 255 मिलियन ईयर एगो ऐसी स्थिति थी। फिर 20 करोड़ वर्ष पहले ट्रियासिक एज में इसमें विखंडन होना शुरू हुआ। जुरासिक काल में 135 मिलियन ईयर एगो ये स्थिति थी। फिर क्रिटेशियस काल में पैंसठ मिलियन ईयर एगो ये स्थिति बन गई और वर्तमान में ये स्थिति है, ये व्यवस्था है महासागरों का और आपके महाद्वीपों का, ठीक है। तो इन्होंने बताया कि 20 करोड़ वर्ष पहले महाद्वीप पैंजिया और पैंथाला पैंजिया का विभाजन हुआ, उत्तरी हिस्सा लॉरेंसिया और गोंडवाना कहा गया। वेगनर के अनुसार अब आपके दिमाग में ये उठना चाहिए, आप सोच रहे होंगे कि सर ये कह रहे हैं कि 20 करोड़ वर्ष पहले विभाजन हो गया, तो क्या विभाजन ऐसे ही हो गया, ऑटोमेटिक हो गया, उसके पीछे कोई तो बल होगा ना। तो उसको इन्होंने सेटिस्फाई करने के लिए, जस्टिफाई करने के लिए इन्होंने कहा इसके लिए दो बल कार्य कर रहे थे, पोलर या ध्रुवीय फ्लेइंग बल, इसको ध्रुवीय पलायन बल भी बोलते हैं, और दूसरा था ज्वारीय बल, tidal force my dear friend. तो पहले को एक्सप्लेन कर देता हूं, पोलर या ध्रुवीय फ्लीइंग बल। ध्रुवीय फ्लीइंग बल आप देखते होंगे, आप आपने सबने पढ़ रखा होगा कि पृथ्वी जो है ये नारंगी की तरह है, ठीक है, ध्रुवों की तरफ नॉर्थ पोल और ये साउथ पोल हो गया और ये आपका पोलर रीजन हो गया जीरो डिग्री। तो ये सब क्या मतलब, ये जीरो डिग्री बराबर हिस्सों में बांटो भैया, नहीं तो बहुत लोग झगड़ा करेंगे कि बराबर बराबर नहीं बांटा है पृथ्वी को, ठीक है। ये हो गया भूमध्य रेखा। तो आपने देखा होगा कि भूमध्य रेखा पे ये बल्जिंग आउट हो रही है पृथ्वी, ऐसा लग रहा है कि पृथ्वी का पेट निकला हुआ है ऐसे, ठीक है, और बल्जिंग आउट हो रही है और ऊपर से चिपटी हो रही है, दब रही है। तो ये क्यों हो रहा है? ये पृथ्वी के परिक्रमण के रोटेशन गति के कारण हो रहा है my dear friend. पृथ्वी अपने आ, अपने अक्ष पे घूमती रहती है ना, इसी की वजह से इसका ये बल्ज आउट हो रही है, पृथ्वी के घूर्णन गति के कारण ऐसा हो रहा है my dear friend, ठीक है। तो ये आपने देखा और तो इन्होंने ये बताया कि जो दुर्बलता मंडल है ना, तो स्थल खंडल, स्थल मंडल की प्लेटें जो है दुर्बलता मंडल पे क्या करती हैं, तैरती रहती हैं। तो पृथ्वी ये नाचती नाचती पृथ्वी पे इन पे इतना सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बना कि जो एक दूसरे से अटैच थे, धीरे धीरे ये एक दूसरे से फैलने लगे, अलग होने लगे, ठीक है, और इनका विस्तार होते गया, एक दूसरे से जो इनका फिट था वो फिट से ये अलग होते गए और धीरे धीरे वर्तमान अवस्था में ये पहुंच गए। तो ये था ध्रुवीय विस्थापन बल। ध्रुवीय विस्थापन बल किसके कारण उत्पन्न होता है? पृथ्वी के घूर्णन गति के कारण। पृथ्वी के घूर्णन गति के कारण प्लेटों पे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स काम किया, जिसके वजह से प्लेटों में विखंडन शुरू हुआ, ऐसा वेगनर साहब ने जस्टिफाई करने की कोशिश की। और साथ में जो टाइडल फोर्स होते हैं ना, जो चंद्रमा और सूर्य के कारण जो टाइडल फोर्स उत्पन्न होते हैं पृथ्वी पे, उसका इन्होंने कहा कि इसके कारण भी प्लेट जो है इधर उधर खिसकने लगे और जो वर्तमान अवस्था है उस अवस्था में पहुंचे जो कभी इकट्ठे थे। तो ये आपने देखा। कभी-कभी ये भी प्रश्न पूछता है कि पोलर या ध्रुवीय फ्लीइंग बल किससे संबंधित है, तो वेगनर के महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत से संबंधित है। तो ये सारी चीजें हमने देखा कि महाद्वीपीय सिद्धांत में अपने अल्फ्रेड वेगनर ने अल्फ्रेड वेगनर ने क्या कहने की कोशिश करी थी, जिसका प्रतिपादन इन्होंने 1912 ईस्वी में किया था my dear friend, ठीक है। अब इसके प्रमाण को प्रमाण को लेके उन्होंने क्या दिया था, इन्होंने तो मतलब थियरी अपनी प्रतिपादित कर दी कि ये ये अवस्था थी। अब इसको प्रमाणित करने के लिए उन्होंने किस प्रमाण का सहारा लिया, क्या-क्या इन्होंने बताया लोगों से, उसके बारे में हम देखते हैं प्रमाण के रूप में my dear friend, ठीक है। तो उन्होंने पहला कहा, देखो महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत के प्रमाण यहां पे लिख लो, ठीक है। इन्होंने कहा, पहला कहा कि देखो भैया महाद्वीपों में साम्यता मिलती है। तो ऑब्वियस आपने देखा, हमने देखा था कि जो उत्तरी अमेरिका है, दक्षिणी अमेरिका है या अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है, जो इनके एजेस है ना, ये सब क्या हैं, एक दूसरे से सिमेट्री रखते हैं, एक दूसरे में यदि इनको मिलाया जाए तो ये एक दूसरे से क्या कर सकते हैं, मिल सकते हैं, ठीक है। ये सिमेट्री देखा तो इन्होंने ये बताया, एक तो ये बताया कि देखो एक इनका जो एजेस है ऐसा लगता है कि पहले सब एक ही साथ थे। दूसरा इन्होंने प्रतिपादन किया, मतलब प्रमाण दिया महासागरों के पार चट्टानों की आयु में, ठीक है। मान लीजिए कि एक ये महाद्वीप है, ये अमेरिका हो गया, ठीक है, और ये अफ्रीका हो गया, अफ्रीका हो गया, ठीक है। तो मान लीजिए यहाँ पे इसके एज पे जो चट्टानें और बीच में आपका अटलांटिक महासागर हो गया, ठीक है। तो बीच में ये जो चट्टान है ना, ये रॉक है, रॉक जो बीच में यहाँ पे रॉक है इसकी आयु और इस कॉन्टिनेंट के जो एज पे रॉक है इसकी आयु, दोनों में साम्यता देखी गई। इन्होंने अध्ययन करा और बताया रेडियोमेट्रिक पद्धति के द्वारा कि दोनों का आयु जो है सेम है, 200 करोड़। तो ये कब पॉसिबल है, और बीच में महासागर है भैया, ठीक है। इसको और मैं क्लियर कर देता हूं। मान लीजिए कि ये आपका अमेरिका हो गया और ये आपका क्या हो गया, अफ्रीका हो गया, और बीच में ओशन है।
ठीक है, बीच में महासागर है। पहली नजर में तो ये देखते हैं कि भैया इन दोनों में कोई सिमेट्री नहीं है, या पहली नजर में देख लेते हैं कि इनके एजेस क्या हैं, एक दूसरे से साम्यता रखते हैं, यदि इनको मिलाया जाए तो ये फिट बैठ जाएंगे। ठीक है, इसके बाद इन्होंने बताया कि इस महा इस महाद्वीप का एज का जो चट्टान है ना, इस महाद्वीप के एज के चट्टान के समान आयु है रेडियो एक्टिव पद्धति के द्वारा जब इन्होंने ज्ञात करा तो। ठीक है, ये कब पॉसिबल है कि कभी ये एक ही चट्टान, मतलब ये एक ही चट्टान से निर्मित हो, एक ही समय में निर्मित हो, क्योंकि पेरेंटल चट्टान का होना बहुत ही जरूरी है। जो भी मतलब अभी वर्तमान में कुछ भी चीजें देखें, मान लीजिए सॉइल देखते हैं, मान लीजिए सॉइल देखते हैं तो सॉइल क्या है, वो अपने पेरेंट चट्टानों से निर्मित है। जिस तरीके का सॉइल होगा उस जिस तरीके का चट्टान होगा उस तरीके का सॉइल निर्मित होगा, या जिस तरीके का सॉइल होगा उसके गुणों का अध्ययन करके हम बता सकते हैं, जो कि प्रीवियस कक्षाओं में पढ़ चुके हैं हम, कि ये पार्टिकुलर चट्टान से बना हुआ है। तो ये कब ये साम्यता होगी, जब ये एक ही चट्टान से बने होंगे, और कब बनेंगे, जब ये दोनों एक ही साथ होंगे। ठीक है, तो ये इन्होंने एक प्रमाण ये दिया और बताया कि ब्राजील के तट पर और पश्चिमी अमेरिका के तट पर जो है जो चट्टानें मिलती हैं वो एक ही वो आयु के हैं, एक ही समूह के हैं my dear friend. ठीक है, एक तो इन्होंने ये अपने मतलब प्रमाण में इन्होंने ये कहा अपने सिद्धांत के। दूसरा इन्होंने बताया टिलाइट के बारे में इन्होंने बताया। देखिए टिलाइट क्या होती है, सेडिमेंट्री रॉक होते हैं और ये हिमानी निक्षेप से निर्मित होते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान में रखना, BPSC में यहां से प्रश्न पूछा जा सकता है my dear friend, काफी इंपॉर्टेंट है, यहां से प्रश्न पूछा जा सकता है। तो इन्होंने देखा कि भारत का जो गोंडवाना वाला हिस्सा है, मतलब दक्षिणी हिस्सा है ना, यहां पे ये टिलाइट के निक्षेप मिलते हैं। ठीक है, इसके साथ साथ ये निक्षेप अफ्रीका, फॉकलैंड द्वीप, मेडागास्कर, अंटार्कटिक और ऑस्ट्रेलिया में भी पाए जाते हैं। ये कब पाए जा सकते हैं, जब ये पूरा भूखंड कभी किसी जमाने में जो आइस कैप होता है उससे उसके नीचे हो, उससे उसके द्वारा निक्षेपित किया गया है, तो ऑब्वियस ये आइस से ढके होंगे और एक साथ होंगे, तभी तो ये सारी चीज़ों पे, ये सारी जगहों पे टिलाइट पाया जाता है, इवन भारत के दक्षिणी हिस्सों में भी पाया जाता है। तो ये प्रमाण दिया कि देखो भैया टिलाइट ये सब जगहों पे पाया जाता है। ये कब पॉसिबल है, जब सब इकट्ठे हों और एक साथ बर्फ से ढके हों। इसके साथ साथ इन्होंने प्लेसर निक्षेप, प्लेसर डिपोजिशन का भी इन्होंने उदाहरण दिया कि घाना तट पे सोने का, सोने के बड़े निक्षेप मिलते हैं आ, की उपस्थिति से निर्मित, सोने के बड़े निक्षेपों की उपस्थिति से निर्मित होती है और सोना युक्त शिराएं ब्राजील में पाई जाती हैं। ठीक है, तो घाना तट पे सोना पाया जाता है और सोना युक्त शिराएं जो है ब्राजील तट पे पाई जाती हैं। ठीक है, तो ऐसा मतलब कोई भी, जब मैंने कहा जो पेरेंटल चट्टान की अनुपस्थिति है और बिना पेरेंटल चट्टान की उपस्थिति के सोना कहां से घाना तट पे आ गया, तो कभी ना कभी ये ब्राजील से अटैच होगा, ये इसके साथ इन्होंने ये प्रमाण दिया। ठीक है, और कब ऐसा पॉसिबल है, तब दोनों अटैच हों। इसके साथ साथ इन्होंने बहुत सारे फॉसिल्स का प्रमाण दिया। ठीक है, ये ग्लोसोपेरिस फॉसिल्स हैं।
इसका देखो, इसका डेपोजिशन ये ऑस्ट्रेलिया से लेके अंटार्कटिका और ये इंडिया से होते हुए ये साउथ अमेरिका तक भी पाया जाता है, ठीक है। तो ये सारे इन्होंने प्रमाण दिए अपने सिद्धांतों के पीछे कि ये प्रमाण है और इसलिए मेरा सिद्धांत सही है। लेकिन बाद में, मतलब शुरुआत में लोगों ने इनको बहुत ज़्यादा मजाक की दृष्टि से देखा और ये बेचारा खोज करते करते कहीं बर्फ में ही मर गया था, ठीक है। अब बहुत दिनों के बाद इनके स्टूडेंट ने इनकी खोजबीन की तब इनकी लाश मिली और बाद में जीते जी तो इनके प्रमाणों को कोई मतलब इनके प्रमाणों को ही ना किसी ने स्वीकारा और ना ही इनके थियरी को, और बाद में इन्हीं की थियरी को आधार मान के प्लेट टेक्टोनिक सिद्धांत का निर्माण हुआ my dear friend. इसीलिए कहा जाता है कार्य करते रहिए, जीते जी मिलेगी सफलता, मरने के बाद भी मिल सकती है, ठीक है, इस बात को ध्यान में रखना। और ये मजाक नहीं है my dear friend, अपने कार्य के प्रति ये डेडिकेशन दिखाता है कि आप कितने अपने कार्य के प्रति समर्पित हो। लोग सही कहें या गलत कहें, कभी ना कभी यदि आप सही कार्य कर रहे हो तो उसका प्रतिफल आने वाले जनरेशन को मिलेगा ही, ठीक है। अगला है कन्वेक्शनल करंट थियरी। ये भी एक महाराज कहते हैं कि कन्वेक्शनल करंट थियरी के वजह, कन्वेक्शनल करंट के वजह से अभी महाद्वीपों का विस्थापन हुआ और अभी जो वर्तमान स्थिति है ना, चाहे महासागर की हो या महाद्वीपों का डिस्ट्रीब्यूशन हो, इसी के वजह से है। इसका प्रतिपादन किसने किया? ऑथर होम्स ने किया। तो आपसे पूछा जा सकता है। अब देखिए कन्वेक्शनल करंट थियरी क्यों पैदा हो गया, साइंस का वैसे है कन्वेक्शनल करंट, माफ कीजिएगा, कन्वेंशनल करंट वगैरह, कन्वेक्शन, कंडक्शन, रेडिएशन, ये सारी चीजें साइंस में हम पढ़ेंगे जब साइंस शुरू करेंगे तो। इसके साथ साथ मैं बताना चाहूंगा, इन्होंने कहा कि जो कन्वेंशनल करंट है ना, ये रेडियो एक्टिव सब्सटेंस पृथ्वी के मेंटल में अवेलेबल हैं, इसके वजह से ये उत्पन्न होते हैं। इससे तपांतर होता है, जो हीट होता है ना, हीट में विभवांतर होता है, और उच्च विभव से निम्न विभव की ओर क्या होती है, धाराएं हमेशा प्रवाहित होती हैं। तो ये आप देखो होता क्या है मेंटल में, मान लीजिए ये आपका मेंटल है, ये मेंटल है, यहाँ पे फिगर में देखना, तो यहाँ से जो तप्त अवस्था में मैग्मा है ना, ये ऊपर की तरफ हमेशा उठती है, मतलब तपांतर के कारण। ऑब्वियस यहाँ पे गर्मी ज्यादा होगी, हीट क्या होगी, ज्यादा होगी, और यहाँ पे कम होगी, या यहाँ पे मान लीजिए कोल्ड की अवस्था है, ठीक है। तो उच्च विभव से निम्न विभव की ओर हीट जाएगा, हीट का ट्रांसफर होगा ऑब्वियस। तो ये करंट क्या करते हैं, हीट ट्रांसफर करते हैं लावा के द्वारा। ये क्या होता है, कन्वेंशनल करंट ऊपर जाता है। जब ऊपर जाएगा, ये मान लीजिए ये आपका कोर हो गया, ठीक है, और ये आपका मेंटल हो गया, ठीक है। अब यहां से क्या होता है, और ये आपका क्रस्ट हो गया, यहां से क्या हो गया, अब मान लीजिए ये हमने बताया, अब यहां से कन्वेंशनल करंट के द्वारा ये हीट ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, और यहां पे क्या है, यहाँ पे क्या है आपके आपके प्लेट्स अटैच हैं, तो जब यहाँ पे जाएगा तो यहाँ पे प्रेशर लगाएगा कि नहीं लगाएगा, नीचे का जो अप, अप, नीचे ये अप, अपलिफ्ट होके ये यहाँ तक जाएगा तो ये पार्टिकुलर प्लेट पे प्रेशर देगा, और प्रेशर देगा तो ये कहीं ना कहीं इसको डिस्टर्ब करने की कोशिश करेगा। तो ये कन्वेंशनल करंट ऊपर जाते हैं, इसको प्रेशराइज करते हैं, फिर जब अपना हीट खत्म करते हैं, मतलब इनकी एनर्जी खत्म हो जाती है, तो फिर ठंडा होके फिर यहाँ पे नीचे आ जाते हैं, सबवेंशन होता है इनका, और फिर ये सर्कल जो है ये चलते रहता है। अब ये सर्कल कैसे कंटिनेंटल ड्रिफ्ट के पीछे का कारण है, अब आप इसको समझिए, ठीक है। अब मान लीजिए कि अब यहाँ पे फिर आ जाते हैं कि ये जो करंट है ये जा रहे हैं, ये जा रहे हैं करंट, और देखो यहाँ पे इंट्रा थिनिंग कर रहे हैं, मतलब चट्टान को कमजोर कर रहे हैं, ये चट्टान हो गया और ये करंट हमेशा यहाँ पे जा रहा है, मतलब ये हॉट प्लूम लावा का यहाँ पे जा रहा है और इसको प्रेशराइज करके फिर ठंडा होकर नीचे आ जा रहा है, फिर ऊपर जा रहा है, फिर नीचे आ जा रहा है, ये सर्कल चलते रहता है। तो इंट्रा थिनिंग होगी कि नहीं, आंतरिक रूप से प्लेट कमजोर होता है और कमजोर होते होते धीरे धीरे यहाँ पे गैप होने लगा, टूटने लगा कम, ठीक है। और यही जब फिर यहाँ अब देखिए, अब ये तो साइकिल है ना, एक साइकिल इधर चल रही है, एक साइकिल इधर चल रही है, तो यहां से स्प्रेड होगा, जहां से टूटेगा ये यहां से क्या होगा, स्प्रेड होगा, और ये जाके जहां पे हवा सॉरी लावा जो है ठंडा होके नीचे सबवेंस कर रहा है, तो ये प्लेट जब यहां से बढ़ेगा ना तो ये जाके नीचे सबमर्ज होता है और यहीं फिर लावा में कन्वर्ट हो गया, फिर हॉट हो गया, ऊपर आ जाता है, ठीक है, जिससे जो है स्प्रेड हुआ, जो भी फ्लोर था स्थल मंडल का वो प्लेटों में टूट के और अलग-अलग डिफरेंट जगहों पे चला गया। ये सारी चीजें हैं, ये हमने देखा। इन्होंने कन्वेंशनल करंट थियरी में ये प्रतिपादन किया, ऑथर होम्स के द्वारा प्रतिपादित किया गया है। ये संवहन धाराएं रेडियो एक्टिव तत्वों से उत्पन्न ताप भिन्नता से मेंटल भाग में उत्पन्न होती हैं। उठते हुए संवहन तरंग के कारण भूपटल या प्लेट का उत्थान होता है, जबकि गिरते हुए संवहन तरंग के कारण भूसन्नति का निर्माण होता है, my dear friend, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं कि इस पार्टिकुलर चैप्टर में आगे क्या दिया गया है my dear friend, ठीक है। अब देखिए, अब अगला हमारा जो टॉपिक है महासागरीय अधः स्थल का मानचित्रण। अब यहाँ पे महासागरों का जो इनर स्ट्रक्चर होता है ना, उसके बारे में ये बात कर रहा है। अब एक हमारा मतलब जो भी हम महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत पढ़े वो खत्म हो गया कि स्थलमंडल कभी एक था, अब वर्तमान अवस्था में विखंडित होकर इस अवस्था में पहुंचा है। अब बात करी जा रही है इस दूसरे इस चैप्टर के दूसरे हिस्से में महासागरीय अधः स्थल का मानचित्रण। तो आपके दिमाग में ये उठना चाहिए कि क्या जो हम स्थल खंड देखते हैं, बाह्य रूप में देखते हैं स्थलाकृतियां, क्या ये स्थलाकृतियां केवल स्थल मंडल पे ही देखने को मिलती है? महासागरों में तो हो सकता है कि जैसे हम एक बात मान लीजिए कि जैसे अपने गांव का तालाब देखा, जब तालाब का पानी सूख जाता है तो हम क्या देखते हैं कि तालाब का आधा स्थल जो है वो समतल है। तो क्या यही स्थिति महासागरों में भी लागू होती है? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है my dear friend. यदि आप ये सोच के पढ़ रहे होंगे तो ये आपका गलत कॉन्सेप्ट है और इसी कॉन्सेप्ट को तोड़ेंगे हम अगले एपिसोड में। इस पार्टिकुलर चैप्टर को मैंने दो हिस्सों में बांटा है। आज के हिस्सों में हमने कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी का डिटेल अध्ययन किया और अगले हिस्से में हम महासागर अधा स्थल का मानचित्रण करेंगे, देखेंगे इसके इनर स्ट्रक्चर के बारे में जानकारी लेंगे। Obvious examination point of view से काफी इंपॉर्टेंट है, ज्ञान अर्जन के दृष्टि से भी इंपॉर्टेंट है और इसके साथ साथ प्लेट टेक्टोनिक थियरी का अध्ययन करेंगे और भारत का निर्माण कैसे हुआ, मतलब भारत के भू आकृति का, इसका भी अध्ययन करेंगे। एक नजर में आप देख लो, मैंने कहा ना कि जब गांव का तालाब सूख जाता है तो उसका आधा स्थल आपको समतल समतल दिखता है, तो आपने ये अनुमान लगा लिया होगा कि जो महासागर का आधा स्थल है वो भी समान होगा, ऐसे समतल होगा, तो बिल्कुल नहीं है। यहाँ भी गहरी खाइयां पाई जाती हैं, ट्रेंचेज पाए जाते हैं, पर्वत पाए जाते हैं, पठार पाए जाते हैं, सेम स्थिति है, ध्यान में रखना। तो देखो यहाँ पे ये तो हो गया आपका पर्वतीय हिस्सा, स्थल मंडल की बात करें। अब जो मान लो, जैसे मान लो गांव का तालाब है, तो गांव ये समतल भूमि हो गई, ठीक है, ये समतल भूमि हो गई, आपके लैंड हो गया। अब यही लैंड क्या होता है, यहां से जाके ये नीचे चला जाता है और ये तालाब बन जाता है, पॉन्ड हो गया, ये आपका तालाब हो गया, ठीक है। तो अब आप देखते हो कि ये जो लैंड है कॉन्टिनेंट का, ये जाके ऐसे यहाँ पे झुक गया, तो इसी को बोलते हैं कॉन्टिनेंटल शेल्फ बोलते हैं my dear friend, continental shelf बोलते हैं, ठीक है। तो कब ये धीरे धीरे जा रहा है तो शेल्फ हो गया, ये डायरेक्ट ऐसे स्लोप के जैसे बन गया तो इसे कॉन्टिनेंटल स्लोप नाम दे दिया गया। सबमरीन कैनियन का नाम दे दिया गया। देखो यहाँ पे घाटियाँ, बहुत सारी घाटियाँ भी निर्मित हो गई हैं। यहाँ पे सी माउंट है, अवतल हिल है, यहाँ पे गायोट पाए जाते हैं, बहुत तरीके की चीज़ें यहाँ पे पाई जाती हैं जो कल के एपिसोड में हम अध्ययन करेंगे। इस पार्टिकुलर वीडियो लेक्चर का आप शॉर्ट नोट्स बना के मुझे जरूर सेंड करना, और हाँ, यदि आप चैनल पे नए हो और हमारे पेड मेंबर नहीं हो तब भी आप शॉर्ट नोट्स बनाने की कोशिश कीजिए my dear friend. खुद से स्टडी करते हो तो ये हमारा एक प्रमोशनल भी वीडियो है और एक गाइड भी मैंने प्रोवाइड कर दिया कि किस तरीके से आपको सारी चीज़ें पढ़नी है, चाहे वो ज्योग्राफी हो, हिस्ट्री हो, इकोनॉमी हो या कोई अन्य सब्जेक्ट हो। इसी तरीके से जब आप फॉलो करने की कोशिश करोगे किसी भी पार्टिकुलर विषय वस्तु को, तो आपके जेहन में ज़्यादा दिन तक जानकारी रहेंगी और आप एग्जाम को ज़्यादा ईजिली क्रैक कर सकते हो my dear friend. आपने अंत तक मुझे धैर्य के साथ सुना, और हाँ, यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हो तो हमसे जुड़ के आप अपने प्रिपरेशन का पेस और स्टैंडर्ड दोनों मेंटेन कर सकते हो। ये हमारा नंबर है संतानवे एक सौ सत्तर अंठावन आठ सौ पाँच। इस पे कॉल करके, व्हाट्सएप करके हमसे जुड़ के आप अपने प्रिपरेशन का पेस और स्टैंडर्ड दोनों मेंटेन कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत my dear friend.